Hello everyone, welcome to this session of test book super coaching, myself, Preeti, your paper 1 faculty, I hope everyone is fine, so आज एक important update मने लेके आई हूँ कि higher education ने कुछ strict guidelines, UGC ने higher education के लिए कुछ strict guidelines क्या क्या है, issue किया है, तो वही important information इस short video के अंदर cover करेंगे, मैं हमेशा बोलती हूँ क्योंकि आप लोगों ने higher education का field चूस किया, तो आपके आस पास UGC क्या का initiative रखता है, उस चीज के बारे में आपको awareness जुरूर होना चाहिए, exam perspective तो चलो ठीक है, आता ही आता, उसके अलावा being an aspirant, या एक student के तोर पे, या आपके छोटे brother and sisters हैं, तो हर एक के aspect में आपको इन चीजों की knowledge होना चाहिए, so before starting the session, just note down some important point, कि अभी paper 1 और जो हमारे paper 1 क classes है, 10 a.m. Monday to Saturday रहेगा ये, और 11.30 Monday to Saturday आप पे, मतलब आपको 10 बजे paper 1 YouTube पे मिलेगा, और 11.30 paper 1 आप लोगों को आप पे मिलेगा, जिसमें 3 दिन मेरी class है, और 3 दिन तुलिका माम की class है, and और जादा update के लिए, क्योंकि फिर भी बहुत सारे student के session मिस हो जाते हैं, please join this important telegram group, यहाँ पर आप लोगों को एक दूसरी के साथ interact करने का, या आपको कोई doubt आता है, तो आप मेरे से connect कर सकते हैं, important sessions के जो PDF है, वो सारा कुछ आपको इस group में मिलेगा, उसी के साथ साथ, अगर कोई job important आप लोगों के लिए आता है, assistant professor है, या teaching vacancy आती है, तो वो update भी मैं आप लोगों को यहाँ पर provide करूंगी, तो यह आप लोगों का जो important update है, वो क्या रहेगा, UGC बिना मंजूरी के विदेशी विश्वे विदालों के सयोग से गैर मानता प्राप्त भारती संस्थानों की डिग्रियों को मानता देने से इनकार करेगा, अब यहाँ पर कीशू आता बिना मानता वाले विदेशी सिक्षन संस्थानों से समझोता कर दी गई डिग्री क्या रहेगी, अब यह UGC के अभी guidelines है, UGC ने किसी इसके लिए चेता है, अगर आप सभी ने ध्यान दिया हो, तो franchise के नाम पे कि हम लोग ना फॉरण से आपको यह डिप्लोमा कराएंगे, यह डिग्री कराएंगे, बहुत सारे scam यहां पर सामने आए हैं, तो students का जो fees है, students का जो hardened money है, उस सीज का यह लगा लिजिए, एक benefit उठाया जाता है, तो अगर ऐसा कोई institution है, जो without validity के, without affiliation के इस तरीके से run करता है, तो उसकी खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी, हाली में जो notice जारी किया है, कि यह बताएगे कि कुछ जो foreign institution या विश्वे विद्यालों के सयोग के साथ, online mode में degree है, डिप्लोमा जो program है, वो उनको provide किया जाता है, social media पे भी देखा है, newspapers में भी आता है, कि आप ABC जो भी university है, वहां से आप degree foreign से घर पे टिकर सकते हैं, तो ऐसी जो franchise है उसकी अनुमती नहीं है, इसी चीज को सुधार में लेने के लिए आप सभी को पताएगी, अभी NEP 2020 के बारे में भी जो बात हुआ था, ये बोल दिया गया था कि जो foreign institutes है, उनको यहां पी इंडिया में setup किया जाएगा, हालंकि कुछ institutes के साथ इनका जो ongoing है, अभी जो documentation process ह MOU है, उसके उपर काम अभी चल भी रहा है, और हमारी institutes foreign के अंदर अपने campus क्या करेंगे, establish करेंगे, तो ये क्या है, overall students के बीच awareness के लिए कि किसी भी इस तरीके के fraud में ना आए, तो ये एक छोटा सा important update था, तो आपके छोटी brother, sister, आजकल आ जाते हैं ना, इस foreign में जादा scope है किसी भी चीज का, तो उस एक illusion में ना आए, it's better कि validity को पहले check करें, उसके बाद ही किसी जहांसे में आप उस चीज को validate जरूर करें किसी भी चीज को आगे proceed करने से पहले, right, and उसी के साथ साथ हमारे foundation course paper 1 और paper 2 के शुरू हो चुके हैं, जिसमें like classes आप ल यहां पर हमारे साथ connect कर सकते हैं, और you can apply Preeti H faculty code for maximum discount, right, तो यह था एक important update, I hope सभी को information informative लगी है, so do like and share this important video and share this with your friends, उसके साथ साथ चैनल को subscribe कर लीजिए, जो generic videos है, generic sessions updates के लिए भी और paper 1, paper 2 की classes के लिए भी, मिलते हैं next session में, bye bye, take care, thank you so much.